श्री सदगुरु महाराज की जय। संत सदगुरु महर्षि मेँहीँ परमहंस जी महाराज के आशीर्वचन एवं सार उपदेश। केवल रूप की उपासना ही उपासना की हद नहीं है। प्यारे धर्मानुरागिणी जनता, आप लोग अपने अपने घर में सुख शांति से रहना चाहते हैं, अपने अपने समाज में सुख शांति से रहना चाहते हैं। इसी तरह अपने देश में भी सुख शांति से रहना चाहिए। संसार के सभी लोगों को मेल से रहना चाहिए, यही उत्तम बात है। हम लोगों को किसी उपासक से भेद नहीं है, लेकिन उनको मालूम होना चाहिए कि केवल रूप की उपासना ही उपासना की हद नहीं है। जहाँ मन की एकाग्रता होती है वहाँ सूक्ष्म में प्रवेश होता है। यह उपासना कैसे करें? जैसे विद्यालय में छात्रों को विद्या सिखाने वाले होते हैं, उसी तरह अध्यात्म विद्या को भी सिखलाने वाले हैं। चाहिए कि इस विद्या को सच्चे जानकार से जानें और एक सूत्र में बंधकर आपस में मेल रखें और शांतिपूर्वक रहें। परम पूज्य गुरुदेव का यह प्रवचन बेगूसराय जिलांतर्गत मक्खाचक बखड़ी में दिनांक नौ तीन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी के प्रातःकालीन सत्संग में हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।